जय हिन्द साथ यो आज हम बात करने वाले हबीस बहुत ही महत्पून सवालों के बारे में यदि आप इन सवालों के जवाब जानते होंगे तो कमेंट करके उसका जवाब जरूर बताए और वीडियो को पूरा अंतक अवर्शित देखिए चलिए शुरू करते हैं आपका पहल सवाल है कौन सा पक्षी केवल एक आंग से देखता है आपका ओप्षिन है A. कॉर्व, B. तोता, C. कबूतर, D. चमगादर आपका सही जवाब होगा A. कॉपा आपका दूसरा सवाल है किस देश में हाथी को मारने पर मौत की सजारी जाती है आपका ओप्षिन है A. भारत, B. श्रिलंका, C. जापान, D. पाकिस्तान आपका सही जवाब होगा B. श्रिलंका आपका तीसरा सवाल है दुनिया का सबसे सस्ता खलकोब्सा है आपका ओप्षिन है A. केला, B. आम, C. करबुज, D. पापीता आपका सही जवाब होगा A. केला आपका चौथा सवाल है पूरी दुनिया में सबसे अधिक कौन सी सबजी बनाई जाती है आपका ओप्षिन है A. टमाचर, B. गोबी, C. आलू, D. करेला आपका सही जवाब होगा आपका सही जवाब होगा A. वास्के, रोजाना ऐसी ही वीडियो के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को आउन कर लीजिए आपका अगला सवाल है 6. कौन सा साप घोसला बना के रहता है आपका ओप्षिन है A. पाइथन B. रानी साथ C. धामल साथ डिप किंग कोब्रा आपका सही जवाब होगा डिप किंग कोब्रा आपका साथवा सवाल है किस जानवर का दूद पीने से दिमाग तेज होता है आपका ओप्षिन है A. बटवी B. गाई C. ब्लिस डिप सुअर आपका सही जवाब होगा B. गाई आपका आठवा सवाल है भारत के किस राज्य में रावण का मंदिर है आपका ओप्षिन है A. गुजराद B. केरल C. तमिलनाडू डिप राज्स्थान आपका सही जवाब होगा D. राज्स्थान आपका अगला सवाल है 9. कौन सा जानवर सबसे ज्यादस होता है आपका ओप्षिन है A. श्यर B. हाथी C. भालू D. जिराफ आपका सही जवाब होगा A. श्यर आपका दस्वा सवाल है भारत के किस शहर को पिंक सिटी कहा जाता है आपका ओप्षिन है A. आगरा B. नैनिताल C. जैपुर D. उदैपुर आपका सही जवाब होगा C. जैपुर रोजाना ऐसी ही वीडियो के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को आउन कर लीजिए आपका अगला सवाल है 11. भारत की राष्ट्री मचली कौन सी है आपका ओप्षिन है A. डॉल्फिन B. वेल मचली C. राने मचली C. डिप शार्प मचली आपका सही जवाब होगा B. रूस आपका अगला सवाल है 13. किस चीव? कखून हरे रंग का होता है आपका ओप्षिन है A. मुर B. साप C. मचली डिप गिर्गिट आपका सही जवाब होगा डिप गिर्गिट आपका अगला सवाल है 14. भारत की सबसे सुन्दर इमारत कोट सी है? आपका ओप्षिन है A. ताज महल B. लाल किला C. इंडिया गिट D. कुदुब मीनार आपका सही जवाब होगा A. ताज महल आपका अगला सवाल है 15. महात्मा गांधी जी के पतनी का क्या नाम? था, आपके ओप्षिन है A. कमला देवी B. अरुना गांधी C. पुतली गांधी D. कस्तूर्बा गांधी आपका सही जवाब होगा कस्तूर्बा गांधी रोजाना ऐसी ही वीडियो के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को आउन कर लीजिए आपका अगला सवाल है 16. आधार कार्ड में कितने अंखोते है आपका ओप्शन है A. दस अंख B. पंद्रहंख C. बारवंख D. अठारवंख आपका सही जवाब होगा C. बारवंख आपका अगला सवाल है 17. कौन साजिव किसी भी चीज कस्वाद अपने पैरों से चक्ता है आपका ओप्शन है A. कोयल B. त्रितली C. मधुंखी D. चीरी आपका सही जवाब होगा B. त्रितली आपका अगला सवाल है 18. नौ दो ग्यारे होना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा आपका ओप्शन है A. भाब जाना B. विरोद करना C. शुरू करना D. बन करना आपका सही जवाब होगा A. भाब जाना आपका अगला सवाल है 19. नीला सिर्फ कहाँ पाया जाता है आपका ओप्शन है A. भारत B. चीन C. जापान D. अमेरिका आपका सही जवाब होगा B. चीन चीन के तिब्बत पहाडियों में अब यह सवाल आपके लिए आप सभी लोग इसका जवाब कमेंड बॉक्स में जरूर बताए आपका सवाल है भारत की राजदानी क्या है आपका ओप्शन है A. दिल्ली B. मुंबई C. गुजरात D. जम्मो कश्मीर आपका सही जवाब क्या होगा कमेंड बॉक्स में जरूर बताए आप सभी लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल को आप सभी लोग सब्सक्राइब करके बेल आईकॉन आउन कर लीजिए धन्वाद